तो आज हम बना रहे हैं supar soft dhokla. इंस्टेंट तरीके से बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो इसके लिए देखिए हमने क्या-क्या लिया है। मिक्सिंग के लिए देखिए हमने एक बाउल ले लिया है और हम बना रहे हैं 2 कटोरी बेसन से। आप अपने मेंबर के हिसाब से कम ज़्यादा कर लीजिएगा। इसमें पानी डालकर हम नॉर्मल पानी से ही इसे मिक्स करेंगे एंड थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे मिक्स कर लीजिएगा। हल्का सा गाढ़ा पहले मिक्स करेंगे इसे। अच्छे से मिक्स हो जाए, लम्स ना रहे, इस तरीके से हमें मिक्स करना है क्योंकि बेसन में जब हम पानी डालते हैं तो उसमें लम्स पड़ जाते हैं। तो अच्छे तरीके से इसे मिक्स कीजिएगा आप, ताकि ये एक जैसा एकदम बैटर इसका तैयार हो जाए। ये देखिए इस तरीके से आपको बढ़िया सा घुमाकर इसका बैटर तैयार करना है। पहले हल्का गाढ़ा ही रखिएगा। ये देखिए अच्छे तरीके से आपको वन साइड ऐसे घुमा घुमा कर आपको इसको मिक्स करना है। लम्स बिल्कुल नहीं रहना चाहिए इसमें। इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी, इससे कलर अच्छा आ जाएगा। साथ ही इसमें हम 1 चम्मच डालेंगे नमक, आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें डाल सकते हैं। और इसमें ऐड करेंगे हम 1 चम्मच शक्कर को। चुटकी भर हम इसमें डालेंगे हींग। ये पेट के लिए अच्छा रहता है क्योंकि ये बेसन से बनता है, तो हींग ज़रूर डाल दीजिएगा। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। देखिए इस तरीके से मिक्स करने के बाद इसे कम से कम ना हम 15 से 20 मिनट छोड़ देंगे, ढककर आप छोड़ दीजिएगा। तो उससे क्या होता है, हमारा जो बैटर है बनाने से पहले कभी भी आप 15 से 20 मिनट पहले घोल के उसे ढककर रख दीजिएगा, तो अच्छे से बेसन घुल जाता है। हल्का सा पानी इसे मिक्स कर देंगे और इस तरीके से इसको बढ़िया सा आप घोल दीजिएगा। ये देखिए एक जैसा बैटर आपको दिख रहा है ना, इसमें कहीं से भी आपको लम्स नहीं दिख रहे हैं। ये देखिए हम इसे ढककर रख देते हैं। 15 से 20 मिनट के बाद देखिए हमें जिस चीज़ में dhokla बनाना है, आपको जिस बर्तन में भी बनाना है तो उसमें आप इस तरीके से ना ऑयल से ग्रीस कर लीजिएगा। उससे क्या होता है कि dhokla चिपकेगा नहीं, इजीली आपका निकल जाएगा। तो ये देखिए ऑयल से हम इसको बढ़िया चारों तरफ लगा देंगे। लगभग देखिए हमारे 15 से 20 मिनट हो चुके थे और बैटर आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा एकदम सॉफ्ट एंड मुलायम हमारा बेसन का घोल एकदम तैयार हो चुका है। ये देखिए इसी तरीके से तैयार हो जाना चाहिए। अब हम इसमें डालेंगे, जिससे ये एकदम एकदम सुपर सॉफ्ट बनेगा, तो हम इसमें डाल रहे हैं eno। ईनो का यूज़ करने से क्या होता है, आपका पेट भी अच्छा रहता है। चाहे तो आप खाने का सोडा डाल सकते हैं, लेकिन eno डालने से बहुत ही अच्छा सुपर सॉफ्ट बनकर तैयार होगा। हल्का सा पानी डाल दीजिएगा एंड इसे हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए तो इतने घोल में हमने एक पैकेट पूरा eno डाला है, तो इसी तरीके से आप भी eno डाल दीजिएगा।
ये देखिए, आप देख रहे हैं ना, हल्का सा ये जो हमारा बैटर था वो हल्का सा फूल चुका है क्योंकि हमने इसमें डाला है eno। ये देखिए अच्छे तरीके से घोल दीजिएगा और जब आप eno डाल देंगे ना तो तुरंत इसको आप स्टीम करने के लिए रख दीजिएगा, क्योंकि eno डालने के बाद हमें इसे छोड़ना नहीं है। इसे हम स्टीम करने के लिए देखिए हमने एक कढ़ाई लिया था, उसमें 2 ग्लास पानी डाला है और एक इस तरीके से स्टैंड रख दीजिएगा। साथ ही जिसमें हमने ग्रीस रखा था, लगा के रखा था बर्तन में, उसी में हमें ये घोल डाल देना है। तो आप ज़रूरी नहीं कि आपके पास ढोकले का मेकर हो, आप इस तरीके से बढ़िया घरेलू चीज़ों से आप यूज़ करके dhokla बना सकते हैं। तो हम कढ़ाई पे बना रहे हैं, आप कुकर वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए कम से कम 15 से 20 मिनट आपको उसको बेक करना है। बेक करने के बाद आप थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा, है ना, कि कहीं से आपका, तो हल्का सा देखिए हम इसमें चाकू डाल के देख रहे हैं, यदि आपका चिपक नहीं रहा है मतलब आपका ये तैयार है। यदि चिपक रहा है तो आप थोड़ा सा 5-10 मिनट और रख सकते हैं इसे। तो देखिए हम 5 मिनट और रख देते हैं इसे। अच्छे से स्टीम हो जाए तो हम इसमें एक देखिए कटोरा इसको ऊपर से ढक देंगे ताकि स्टीम बाहर ना आ पाए, है ना। तो आप खोल के देख लेते हैं। तो ये देखिए अच्छे से ये बहुत अच्छे तरीके से dhokla हमारा स्टीम हो चुका है। अभी देखिए हम चाकू देखते हैं तो ये देखिए बिल्कुल भी आपका चिपक नहीं रहा है, मतलब आपका एकदम dhokla तैयार है। तो हम इसे निकाल देंगे और आप इसको कम से कम 10 मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिएगा। दूसरी तरफ हम इसमें तैयार करेंगे तड़का। हम इसमें लगाएंगे ऊपर से तड़का। तड़का लगाने के लिए हमने 2 चम्मच तेल लिया हुआ है। तेल को आपको थोड़ा गर्म कर लेना है। जब अच्छा थोड़ा गर्म हो जाए तो इसमें हम डाल देंगे 2 चम्मच करीब आप डाल दीजिएगा इसमें सरसों का दाना। कड़ी पत्ता डाल देंगे, चाहे तो आप तिल का भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी फ्लेवर अच्छा आ जाता है। एंड hari mirch डाल दीजिएगा जितना भी आप खाना चाहते हैं, चाहे तो आप थोड़ा सा लंबा भी काट सकते हैं। तो हमने कम से कम 3 से 4 इसमें hari mirch डाला है एंड हमने यूज़ किया है इसमें तिल को। तो इस तरीके से ना आपको तड़का इसका बना लेना है। हल्का सा ये जब सब सारी चीज़ें अच्छे से चटक जाए तो इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा ग्लास मान के चलिए, ये देखिए आधा ग्लास हम इसमें पानी डालेंगे। इस तरीके से हमें इसे तड़का तैयार करना है। ये ढोकले में डालने पर इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आ जाता है। फ्लेवर के लिए थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे हम। 5 मिनट इसे अच्छे से हम पानी को पका लेंगे। दूसरी तरफ देखिए 10 मिनट हो चुके थे तो हमारा ये ठंडा हो चुका है। ठंडा होने के बाद आप जब इसको पलट के निकालेंगे तो ये अच्छे तरीके से निकल जाता है। चाहे तो साइड से आप चाकू लगा के इसको निकाल दीजिएगा तो बहुत इजीली ये निकल जाता है। तो देखिए हल्का सा टैप कीजिएगा उल्टा करके, ठंडा होने पर निकालिएगा तो अच्छे से निकल जाता है। ये देखिए कितना प्रॉपर एकदम शेप बनकर हमारा dhokla निकल चुका है। कहीं से भी फटा हुआ नहीं है, टूटा हुआ नहीं है, एकदम सॉफ्ट एकदम स्पंजी हमारा dhokla बनकर तैयार हुआ है।
एकदम झटपट फटाफट आप ये नाश्ते को बना सकते हैं। ये देखिए, है ना, इसके ऊपर लगा देंगे हम तड़का। तड़का लगाने से पहले आप चाहे तो इसको पीस कर लीजिएगा, जैसे भी आप करना चाहें, चाहे तो स्क्वायर कर लीजिए, जैसा भी शेप, चाहे लंबा, जैसा आप खाना चाहते हो। तो इस तरीके से देखिए हम इसका पीस कर लेते हैं। उसके बाद आप तड़का डालेंगे ना तो तड़का आपका अंदर तक बढ़िया सा चले जाएगा। तो इस शेप का देखिए हम इसको बढ़िया काट लेंगे। अब इसके ऊपर हम डालेंगे पानी और तेल का तड़का। तो इस तरीके से देखिए आपको चम्मच की सहायता से धीरे-धीरे चारों तरफ अच्छे से तड़का लग जाए तो इस तरीके से आपको फैला देना है इसके ऊपर। तो बहुत ही अच्छा और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है इस तरीके से आप तड़का लगाएंगे तो। और बस दो मिनट रख दीजिएगा ताकि ये अच्छे से तड़का अंदर तक चले जाए। तो ये देखिए एकदम सुपर सॉफ्ट हमारा इंस्टेंट तरीके से dhokla एकदम तैयार है। तो ये वीडियो को आप लोग देखकर ज़रूर बना सकते हैं। तो ढोकले की प्लेट हमारी तैयार है। साथ में हमने रखा है एकदम तला हुआ हरी मिर्च, चटनी रखा है टमाटर, हरी मिर्च, हरी धनिया की। चाहे तो आप सॉस के साथ खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट नाश्ता है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलेंगे अगली रेसिपी में।